studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों I am sure कि आप लगातार हर साल अलग-अलग अवार्ड्स के बारे में सुनते होंगे जो कि भारत सरकार के द्वारा दिया जाता है, जैसे कि पद्म भूषण हो गया, पद्मश्री हो गया या फिर खेल रत्न हो गया। लेकिन जो सबसे बड़ा अवार्ड है भारत के अंदर वो है आपका भारत रत्न। और बहुत कम ऐसा मौका आता है कि किसी को भारत रत्न दिया जाए। देखिए कल जो है भारत सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है, जो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर थे बिहार के karpoori thakur, उनको यहां पर अवार्ड दिया गया है भारत रत्न का। ये आप देख सकते हो, socialist icon karpoori thakur awarded Bharat Ratna a day before centenary. तो बेसिकली आज 24 जनवरी को इनका हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी है। तो आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर डिटेल में बताऊंगा, एक तो भारत रत्न के बारे में क्या होता है, एक एक चीजें आपको पता लग जाएंगी, चाहे एग्जाम पर्सपेक्टिव से हो या फिर नॉर्मली आपको जानना हो। और साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे karpoori thakur जी के बारे में, क्यों ये सोशलिस्ट आइकॉन थे और आज के डेट में इनका क्या महत्व है। काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, आज से हमारा जो एस आई पी प्लस हो या फिर UPSC का फाउंडेशन बैच हो, हर किसी पर आपको रिपब्लिक डे सेल का ऑफर देखने को मिलेगा। अगर आप पूरी तैयारी करना चाहते हैं UPSC की, यहां पर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ, तो हमारा फाउंडेशन बैच ले सकते हैं। या फिर अगर आप इस साल प्रीलिम्स को क्रैक करना चाहते हैं तो उसके लिए स्पेसिफिक ये एस आई पी ले सकते हैं। इनको अवेल करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है आपको कोड ANKITLIVE, ये कोड इस्तेमाल करके आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है। देखिए कल जैसा कि मैंने बताया, केंद्र सरकार के द्वारा अनाउंस किया गया है कि भारत रत्न पॉस्थमसली, मतलब कि जो कोई पर्सन उसका देहांत हो जाता है, जो पास्ट में था, तो उनको पॉस्थमसली बोला जाता है। तो यहां पर जो अवार्ड है वो पॉस्थमसली दिया जा रहा है टू karpoori thakur, जो कि फॉर्मर चीफ मिनिस्टर थे बिहार के। And this is the birth centenary. Basically 24 जनवरी जो है उनका बर्थडे होता है और इसीलिए हंड्रेड ईयर है, क्योंकि 1924 में उनका जन्म हुआ था। और उनको कॉमनली अगर आप देखोगे तो नॉर्थ इंडिया में और स्पेशली बिहार के अंदर जननायक के तौर पर जाना जाता है, मतलब the leader of the people. और आज के डेट में जो प्रोमिनेंट पार्टीज हैं, पॉलिटिकल पार्टीज बिहार के अंदर, चाहे वो आरजेडी हो या फिर जेडीयू हो, नीतीश कुमार की पार्टी, वो रेगुलरली डिमांड करते आए हैं सभी लोग कि भारत रत्न मिलना चाहिए karpoori thakur जी को, because he he is known for his struggle to secure dignity and self respect. उन्होंने बहुत लड़ाइयां लड़ी हैं सेल्फ रिस्पेक्ट और डिग्निटी के लिए, और साथ ही साथ जो डिसएडवांटेज सेक्शंस है सोसाइटी के लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए काफी उन्होंने काम किया है। यहां पर इनफैक्ट आप देख पाओगे नरेंद्र मोदी जी का ट्वीट भी आया था कल, I am delighted that government of India has decided to confer the Bharat Ratna on the beacon of social justice, the great Jannayak karpoori thakur ji.
And that too at a time when we are making his birth centenary. तो चलो सबसे पहले तो यहां पर भारत रत्न के बारे में समझ लेते हैं क्या है ये और इसमें क्या-क्या चीजें होती हैं, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। देखिए भारत रत्न एक तो सबसे पहली बात है कि हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है रिपब्लिक ऑफ इंडिया का। इसको बनाया गया था 1954 में और ये उन लोगों को दिया जाता है in recognition of exceptional service performance of the highest year. मतलब कोई भी ऐसा व्यक्ति हो, अब देखिए इसमें क्या है ना कि किसी भी प्रकार से हो, मतलब यहां पर रेस, ऑक्यूपेशन, पोजीशन, सेक्स, किसी भी प्रकार की भेदभाव नहीं किया जाता है। किसी भी पर्सन को यह अवार्ड दिया जा सकता है जिसने एकदम एक्सेप्शनल सर्विस परफॉर्म किया हो हाईएस्ट ऑर्डर का। ओरिजिनली क्या था कि ये जो अवार्ड है क्या होता था, या तो सिर्फ आर्ट्स के फील्ड से जो लोग आते थे, लिटरेचर, साइंस या फिर पब्लिक सर्विस से जो फील्ड से रिलेटेड जो लोग आते थे, मतलब जो पॉलिटिकल पार्टीज हो गई उसके अंदर जो लोग हो गए, उन्हीं लोगों को यह दिया जाता था। लेकिन 2011 में सरकार ने एक बड़ा बदलाव किया और कहा कि ये सिर्फ इतने में ही लिमिटेड नहीं होगा और यहां पर जोड़ दिया गया any field of human endeavour. और इसीलिए आप देखते हो कि पहले यहां पर स्पोर्ट्स नहीं था और आज के डेट में आपको पता ही है 2014 में सचिन तेंदुलकर जी को यहां पर दिया गया था अवार्ड। तो बेसिकली क्या है कि आज के डेट में किसी भी फील्ड के पर्सन को यह अवार्ड दिया जा सकता है। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, आज तो ये जो अवार्ड है वो आपको इस तरह का देखने को मिलता है, लेकिन 1954 में जब ये बनाया गया था तो एक्चुअली उस समय ये राउंड शेप का होता था, गोल्ड मतलब सर्कुलर गोल्ड होता था, मेडल होता था 35 mm का, जिसमें सूरज बना होता था और साथ ही साथ भारत रत्न उसके ऊपर लिखा होता था। लेकिन एक साल के बाद ये चेंज कर दिया जाता है और आज के डेट में ये जो अवार्ड है, ये जो भारत रत्न आप देख रहे हो, ये बेसिकली पीपल के लीफ के तरह आपको देखने को मिलेगा। इसका जो शेप है वो पीपल के लीफ का है, वो आपको समझना है। अगर हम इसके साइज की बात करें तो 5.8 सेंटीमीटर लॉन्ग, 4.7 सेंटीमीटर वाइड, 3.1 mm थिक है ये। And it is made of toned bronze. तो ये ध्यान रखिएगा, ये टोन्ड ब्रॉन्ज से बना हुआ है। और यहां पर अगर आप देखोगे तो एक साइड में जो सूरज है वो आपको देखने को मिलता है, नीचे देवनागरी स्क्रिप्ट में भारत रत्न लिखा हुआ है। फिर दूसरे साइड में आप देख सकते हैं यहां पर जो हमारा एम्बलम है वो बना हुआ है और नीचे सत्यमेव जयते आपको देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ आप देख सकते हैं कि जो एम्बलम है, जो सन है और जो रिम है वो प्लैटिनम का है और साथ ही साथ जो इंस्क्रिप्शन है वो बर्निश्ड ब्राउन ब्रॉन्ज में जो है वो लिखा गया है। इसके साथ साथ ये जो मेडल है मैं आपको बता दूं, ये बेसिकली बनाया जाता है एट इंडियन गवर्नमेंट मिंट, जो फैसिलिटी है ना कोलकाता में, वहां पर। और 2014 के हिसाब से आप देखिए तो जिस इसका कॉस्ट आता था बनाने का पूरा ओवरऑल डब्बे के साथ, वो आता था दो लाख संतावन हजार रुपए के आसपास। ऑब्वियस सी बात है आज के डेट में ये कॉस्ट बढ़ गया होगा, मैंने देखा नहीं एग्जैक्टली, लेकिन पहले ये उतना हुआ करता था। देखिए सबसे पहले जो रेसिपिएंट थे इसके 1954 में तो तीन लोगों को दिया गया था। एक थे पॉलिटिशियन सी राजगोपालाचारी जी, दूसरे फिलोसोफर that is Sarvepalli Radhakrishnan और तीसरे साइंटिस्ट सीवी रमन जी को दिया गया था। मैं आपको बता दूं कि जरूरी नहीं है कि हर साल ये अवार्ड दिया जाए। यूजुअली आपने देखा होगा ना, जो पद्मश्री, पद्म भूषण, ये आपका हर साल दिया जाता है, ये आपका जरूरी नहीं है कि हर साल दिया जाए। और साथ ही साथ जरूरी नहीं है कि ये सिर्फ इंडियन सिटीजन्स को ही मिले। तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है स्पेशली एग्जाम पर्सपेक्टिव से कि क्या ये सिर्फ इंडियन सिटीजन्स को ही मिलता है, ऐसा नहीं है। इनफैक्ट आप देख सकते हो जो नेचुरलाइज्ड इंडियन सिटीजन है that is Mother Teresa, 1980 में उनको दिया गया था और दो नॉन इंडियंस को अभी तक दिया गया है, एक है खान अब्दुल गफर खान और नेल्सन मंडेला, इन दोनों को 1990 में दिया गया था। इनफैक्ट एक और इंटरेस्टिंग चीज है, सुभाष चंद्र बोस, ये अवार्ड उनको भी अवार्ड किया गया था 1992 में, लेकिन सुभाष चंद्र बोस को लेकर बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी है, यहां पर उनका कोई भी एविडेंस नहीं है डेथ का और इसीलिए फैमिली ने ये एक्सेप्ट करने से मना कर दिया था। तो ये इकलौता ऐसा मामला हुआ था जहां पर आप कह सकते हैं कि जो अवार्ड है उसको विड्रॉ कर लिया गया था, ठीक है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। इसके साथ साथ एक कंट्रोवर्सी भी इससे जुड़ी हुई है। कंट्रोवर्सी भी ये है कि यहां पर क्या है ना कि जो अवार्ड का रिकमेंडेशन है वो कौन देता है, वो देते हैं प्राइम मिनिस्टर, वो देते हैं प्रेसिडेंट को और प्रेसिडेंट ये अनाउंस करते हैं। तो जैसे आज के डेट में आप देखोगे तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यहां पर रिकमेंड किया होगा प्रेसिडेंट को, मुर्मू जी को, तब उन्होंने ये अनाउंस किया है। तो उसी तरह से क्या हुआ था कि 1947 से 64 के बीच में जो हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर रहे जवाहरलाल नेहरू जी और साथ ही साथ इंदिरा गांधी जी, उन दोनों के ऊपर ये क्रिटिसिज्म अक्सर ये देखने को मिलता है कि यहां पर जो अवार्ड है उन्होंने अपने आप को ही खुद को दे दिया, क्योंकि अल्टीमेटली मैंने बताया कि प्राइम मिनिस्टर ही रिकमेंड करते हैं, तो ये भी कंट्रोवर्सी देखने को मिलती है। अब देखिए भारत रत्न में एक और इंटरेस्टिंग चीज है कि साल में अगर एक साल में ये भारत रत्न का अवार्ड दिया जा रहा है तो तीन से ज्यादा लोगों को नहीं दिया जा सकता, ठीक है, तीन से ज्यादा लोगों को नहीं दिया जा सकता और किसी भी साल में इनफैक्ट आप देखोगे तो कभी भी आपको तीन से ज्यादा देखने को नहीं मिलेगा। खैर यहां पर एक चीज ये है कि जो रिसिपिएंट हैं उनको एक सर्टिफिकेट मिलता है और साथ ही साथ एक मेडल मिलता है प्रेसिडेंट से, सर्टिफिकेट और मेडल, ये दो चीज मिलते हैं। मतलब किसी भी प्रकार का जो मॉनेटरी ग्रांट है, पांच लाख, दस लाख, एक करोड़, मतलब पैसा नहीं मिलता इसके अंदर। और साथ ही साथ एक और चीज आपको पता होना चाहिए, जिस भी पर्सन को ये मिलता है और वो जिंदा है तो वो इसका इस्तेमाल प्रीफिक्स के तौर पर नहीं कर सकता, अपना नाम के आगे पीछे इस तरह नहीं कर सकता। अगर कहीं लेटर है, डेटा, विजिटिंग कार्ड पर अगर उसको मेंशन करना भी है तो यहां पर आप देख सकते हो यही दो चीज मेंशन किया जा सकता है, awarded Bharat Ratna by president और recipient of Bharat Ratna award, यही दो लाइन में से कोई यूज किया जा सकता है, अदरवाइज वो इसका और दूसरा इस्तेमाल नहीं कर सकता। लेकिन इसके साथ साथ भारत रत्न अवार्डी को कई सारे बेनिफिट्स भी दिए जाते हैं। जैसे कि यहां पर क्या होता है कि जो भारत रत्न अवार्डीज हैं उनको स्टेट गेस्ट जो है उनको डिक्लेयर किया जाता है। मतलब वो भारत के किसी भी राज्य में जाते हैं तो उनको कई सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। जैसे कि अगर आप देखोगे तो भारत के अलग अलग मतलब कि किन किन लोगों को स्टेट गेस्ट के तौर पर ट्रीट किया जाता है। President of India, vice president, prime minister, chief justice, governor, ex president, ex vice president, ex prime minister. मतलब इनफैक्ट चीफ मिनिस्टर या बाकी की किसकी किसी को नहीं किया जाता। तो इस लिस्ट के अंदर यहां पर जो भारत रत्न के अवार्डी हैं उनको भी ट्रीट किया जाता है उसी तरह से, ठीक है। मतलब अगर कोई वो स्टेट में जाते हैं तो ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी, वो सारी चीजें दी जाती हैं। फिर इसके अलावा अगर वो किसी फॉरेन कंट्री में जाते हैं तो हमारी जो एम्बेसीज हैं वो उनको फैसिलिटेट करती हैं, उनको कोई भी गाइडेंस चाहिए वो सारी चीजें उनके द्वारा स्पेशल किया जाता है। इसके अलावा भी यहाँ पर जो डिप्लोमेटिक पासपोर्ट है, आपको पता है जो रेड कलर का पासपोर्ट होता है वो उनको दिया जाता है, तो उससे इनको स्पेशल ट्रीटमेंट मिलती है। एयरपोर्ट्स पर स्पेशल ट्रीटमेंट हो गया। और डोमेस्टिकली डोमेस्टिक कहीं पर भी अगर वो जाना चाहते हैं एग्जीक्यूटिव क्लास में तो वो आपका वहां पर ट्रैवल कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। और यहां पर इनफैक्ट आपको पता होगा कि हमारे देश में सबसे ऊंचा जो पद होता है वो प्रेसिडेंट का होता है। तो उस ऑर्डर में अगर आप देखोगे president, vice president, prime minister, governors, former president, तो उस लाइन में अगर आप देखेंगे तो सेवन ए नंबर पर वो आते हैं, holders of Bharat Ratna decoration, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको पता होना चाहिए। फिर इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हैं कि 1954 से किन किन लोगों को दिया गया और टोटल अभी तक 48 लोगों को दिया गया था, प्लस karpoori thakur जी अब इसके अंदर ऐड हो गए हैं, तो टोटल संख्या हो जाती है 49। वैसे मैं आपको बता दूं पिछली बार जब यह अवार्ड दिया गया था भारत रत्न, वो 2019 में एक तो नानाजी देशमुख, फिर दूसरे भूपेंद्र कुमार हजारिका असम से, और साथ ही साथ श्री प्रणब मुखर्जी जी, इन तीनों को दिया गया था यह अवार्ड, ठीक है। अब हम आते हैं कि who was karpoori thakur ji, ठीक है। एक तो ये देख लीजिए उनका जो पूरा जीवन काल रहा है करीब 62 इयर्स का रहा है, और ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी 1924 से लेकर सेवनटीन फरवरी 1988 में उनकी मृत्यु हो जाती है। तो बेसिकली उनका जो नाम लिया जाता है ना वो अक्सर सोशल जस्टिस के टर्म्स में, मतलब कि उनका नाम काफी सिनोनिमस है सोशल जस्टिस से रिलेटेड, या फिर जब भी बैकवर्ड क्लास की बात होती है नॉर्थ इंडिया के अंदर, और स्पेशली बिहार के पॉलिटिकल लैंडस्केप में देखोगे तो वो बहुत ही इन्फ्लुएंशियल फिगर माने जाते हैं। अब उनका जन्म मैं आपको बता दूं बिहार के एक गांव में हुआ था, पिताउंजिया विलेज जो है, और आज के डेट में वो जो गांव का नाम है वो कर दिया गया है कर्पूरी ग्राम। और उनका जो, जो उनके माता पिता हैं, उनके पिता हैं गोकुल ठाकुर जी और उनकी माता जी हैं राम दुलारी देवी, ठीक है। और उनका जन्म बेसिकली जो नाई कम्युनिटी होती है ना, बिहार में एक तरह से बैकवर्ड कम्युनिटी माने जाते हैं, तो नाई बार्बर कम्युनिटी जो है उनमें उनका जन्म हुआ था, और इसीलिए उनका जो प्रोमिनेंस है वो काफ़ी बढ़ जाता है कि कैसे वहां से लेकर जो चीफ मिनिस्टर तक का पद है वो उन्होंने संभाला था और पब्लिक सर्विस दिया था। अब देख सकते हैं आप कि पूरे जीवन काल में उन्होंने दो बार चीफ मिनिस्टर का पद संभाला था बिहार के एज अ चीफ मिनिस्टर के तौर पर, और उन्होंने बहुत सारे जो प्रो पुअर इनिशिएटिव्स हैं जिसके बारे में मैं आपको और आगे बताऊंगा, लेकिन यहां पर लैंड रिफॉर्म का इंप्लीमेंटेशन हो गया और भी कई सारे जो अंडर प्रिविलेज लोगों के लिए पॉलिसीज हैं वो उन्होंने अपनाई थी, और उनको जाना जाता है जननायक के तौर पर, and he was widely respected for his integrity and and dedication to the welfare of common people. और इसके साथ साथ आप देख सकते हैं उनका जो पॉलिटिकल जर्नी है वो स्टार्ट हुआ था in the party Praja Socialist Party, उसमें वो शामिल थे। फिर आगे चलकर वो जनता पार्टी के साथ उन्होंने अलाइन कर लिया था और उसी समय पहली बार उन्होंने चीफ मिनिस्टर का पद संभाला था 1977 से 1979 के बीच में। और फाइनली आगे चलकर बिहार में जो जनता दल है उनके साथ उन्होंने एफिलिएट कर लिया था और 1988 में जो है उनकी मृत्यु हो जाती है। फिर यहां पर अगर हम बात करें उनके मेजर पॉलिसी डिसीजंस के बारे में तो उन्हें बहुत से इंपॉर्टेंट डिसीजंस, जैसे कि बिहार में अक्सर ये डिमांड होता था कि मैट्रिक का जो एग्जाम होता है टेंथ वाला, उसमें इंग्लिश को कंपलसरी नहीं किया जाए, तो उन्होंने इंग्लिश जो था एक तरह से जो कंपलसरी हुआ करता था सब्जेक्ट, जिसकी वजह से लोगों को बहुत दिक्कत आती थी, वो उन्होंने वहां पर रिमूव कर दिया। फिर दूसरा प्रोहिबिशन ऑफ अल्कोहल, फिर एक और डिसीजन है that is layered reservation system, वो उन्होंने लाया था। और इसके साथ साथ जो एक और बहुत ज्यादा जो चर्चा में रहता है उनका एक डिसीजन था, वो है आपका preferential treatment for unemployed engineers in government contract. सरकार जो कॉन्ट्रैक्ट देती है उसमें जो अनएम्प्लॉयड इंजीनियर्स हैं उनके लिए प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट दिया जाता था और इसी की वजह से, उनके ये डिसीजन की वजह से 8000 से ज्यादा जो अनएम्प्लॉयड जो अनएम्प्लॉयड इंजीनियर्स हैं उनको नौकरी मिली थी। और एक्चुअली क्या था, ये जो इंजीनियर्स हैं वो लगातार धरना करते रहते थे, हड़ताल करते रहते थे, जिसमें नीतीश कुमार जो आज के डेट में चीफ मिनिस्टर है वो भी शामिल थे। तो उन लोगों को यहाँ पर जो है नौकरी है मिली थी। इसका कंक्लूजन कंक्लूजन क्या निकलता है, देखो क्या है ना कि आज के डेट में और ज्यादा उनका रेलेवेंस हो जाता है। स्पेशली आपने देखा होगा जो पॉलिटिक्स इस समय चल रही है, स्पेशली बिहार के अंदर कास्ट सेंसस वगैरह कंडक्ट हुआ था आपने देखा, और उसको लेकर अब अपोजिशन पार्टीज देश भर में उसको कंडक्ट करने की डिमांड कर रही थी, ठीक है। तो उस तरह के पर्सपेक्टिव से अगर आप देखोगे तो यहां पर जो चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार हैं, एक्चुअली क्या है उनका एक, अगर हम बात करें चीफ मिनिस्टर के तौर पर तो वहां पर लोगों ने लंबे समय तक उनको पसंद किया, लेकिन उनका एक कहते हैं ना कि पॉलिटिक्स में एक वोट बैंक, तो उनका एक पर्टिकुलर कोई वोट बैंक नहीं है। वो बेसिकली एक, एक जो एक साइज के टर्म टर्म में, न्यूमेरिक के टर्म में अगर हम बात करें तो ईबीसी कम्युनिटी से वो बिलोंग करते हैं, जिनका न्यूमेरिकली बहुत स्ट्रांग नहीं है। और इसी की वजह से पॉलिटिक्स में रेलेवेंस रखने के लिए नीतीश कुमार जी ने अपने आप को ज्यादा ठाकुर के क्लोजली जो है आइडेंटिफाई किया है। तो इसीलिए यहां पर उनको जो karpoori thakur जी हैं उनके उनकी तरफ काफी झुकाव होता है। चाहे इनफैक्ट बताया यह जाता है कि जो चाहे आप लालू यादव की बात करिए, उनके भी एक तरह से मेंटर रहे हैं जो karpoori thakur जी हैं। तो I hope कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफी कुछ जानने को मिला होगा उनके बारे में, और भारत रत्न स्पेशली इसके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इस साल। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो who had launch the inaugural edition of Sansad रत्न अवार्ड, ये आपको बताना है। संसद रत्न अवार्ड किसने इनॉग्रल एडिशन इसका लॉन्च किया था? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, हमारा रिपब्लिक डे सेल स्टार्ट हो चुका है, डोंट मिस दैट। कोई भी बैच लेना हो, किसी भी प्रकार के कोर्स लेना हो, you can just use this code ANKITLIVE study I Q पर और आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। आई होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।